प्यारे दोस्तों रट्टा नमार जी के ट्रिक्स के इस पार्ट में आपका स्वागत है आज हम आपके सामने डिसकस करने जा रहे हैं हरिवन शिराई बच्चन की परमुक रचनाओं के बारे में जो सीखेंगे मियापर एक ट्रिक के माध्यूं से तो आएए देखते हैं इसके लिए एक शांदार सी ट्रिक बच्चन का निर्मान सूत की माला बसेरे से दूर मधू की शाला निशा की हार दो चक्तान भूलकर यामीनी पहुंची सोपान जी हाँ बस आपको इतना ही याद रखना है इस ट्रिक को आपक दो पर पढ़ेंगे तो यह आपके अच्छे से याद हो जाएगी जिसे आप कभी नहीं भूल पाएंगे तो आएए देखते हैं इस शांदार सी ट्रिक का मतलब क्या है बच्चन का मतलब हरिवन श्राय बच्चन की परमुख रचना हैं निर्मान मतलब नीर का निर्मान फिर सूत की माला मतलब सूत की माला बसेरे से दूर मतलब बसेरे से दूर मधु की शाला मतलब मधु शाला मधु बाला और मधु कलश निशा की मतलब निशानी मंत्रन हार मतलब तेरा हार दो चटान मतलब दो चटाने भूलकर मतलब क्या भूलूं क्या याद करूं यामीनी मतलब मिलन यामीनी पहुची सोपान मतलब दश द्वार से सोपान तक अगर आपको हमारा प्रियास पसंद आया है तो हमें कमेंट, लाइक and सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चाते हैं हमारी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखना तो बेल आइकन को प्रेस करना पूल ये का नहीं धन्यवाद